oladoc यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
मेरा नाम Dr. Barira, मैं consultant plastic surgeon in Jinnah burn and reconstructive surgery centre में काम कर रही हूँ Lahore में। प्राइवेटली मैं स्किन फज क्लिनिक में होती हूँ डिफेंस में और Sakina international hospital in Johar town. आज मैं आपसे डिस्कस करूँगी breast reshaping और शेपिंग के हवाले से डिफरेंट जो क्वेश्चंस होते हैं लोगों के और उनकी ट्रीटमेंट्स।
पाकिस्तान के टॉप Doctors के साथ appointment बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही oladoc ऐप डाउनलोड करें। oladoc, डॉक्टर का appointment आसानी से।
मेनली जो breast shaping रिक्वायर्ड होती है वो उन केसेस में होती है जिनमें स्मॉलर ब्रेस्ट होते हैं, यानी कि जिनमें वॉल्यूम बहुत कम होता है या छोटे ब्रेस्ट होते हैं, और बच्चों की पैदाइश के बाद जो ब्रेस्ट की शेप चेंज हो जाती है, और इसके अलावा जिनके ब्रेस्ट बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं और लटके हुए होते हैं, उसके हवाले से मैं डिस्कस करूँगी। और जो है कुछ लोग अपने ब्रेस्ट को खूबसूरत बनाने के लिए डिफरेंट तरह की ट्रीटमेंट्स के हवाले से मुझसे पूछते रहते हैं, वो मैं इसमें डिस्कस करूँगी। मेनली तो यही होता है कि जिनमें ब्रेस्ट का साइज़ छोटा होता है उनके लिए ट्रीटमेंट्स होती हैं, सर्जिकल भी हैं और नॉन सर्जिकल भी हैं। नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट्स में इस तरह होता है कि वो होती हैं टेम्प्रेरी, उसमें फ़िलर्स जो हैं वो लग जाते हैं और वो उनको फिल कर देते हैं और साइज़ जो है वो टेम्परेरीली दो से तीन साल के लिए बढ़ जाता है। लेकिन जो परमानेंट ट्रीटमेंट्स हैं जिसमें कि उसमें फ़ैट के इंजेक्शन्स लगते हैं जो कि अपने ही जिस्म से फ़ैट लेकर बाजुओं से ले ली ले ली जाती है, टांगों से या पेट से लेकर वो ब्रेस्ट के अंदर फिलिंग कर जा कर दी जाती है। उसमें इस तरह से है कि दो से तीन सेशन रिक्वायर्ड होते हैं और ब्रेस्ट की शेप जो आपकी रिक्वायर्ड होती है साइज़ वो बन जाता है। ये सबसे नेचुरल मेथड है, एडवांस मेथड है और इसमें सबसे कम साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। इसमें जो मेजर साइड इफ़ेक्ट्स हैं उसमें यही होता है कि सिस्ट बनने का ख़तरा होता है या कभी इन्फेक्शन बनने का ख़तरा होता है। इसके अलावा ये बहुत सेफ़ है, इसमें कोई भी निशान नहीं पड़ता और किसी को ये मालूम भी नहीं होता कि किस तरह से जो है ना ये इन्हांस किए गए हैं और कोई कट का निशान भी नहीं आता है। दूसरा तरीका होता है इम्प्लांट का। इम्प्लांट में इस तरह से है कि एक प्री फॉर्म्ड सिलिकॉन इम्प्लांट होते हैं जो कि हाईली स्टरलाइज्ड हैं और सेफ़ प्रोडक्ट्स हैं। वो डिफरेंट ममालिक से इंपोर्ट किए जाते हैं और उनको जो है ब्रेस्ट में डाला जाता है reshaping के लिए और उसके साइज़ को इम्प्रूव करने के लिए। ये भी बहुत ही मुनासिब तरीका है, लेकिन इसका ये होता है कि इसमें स्कार आता है और जो है इसमें ये ज़रा जो चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं वो एक्सपेंसिव हैं, लेकिन ये साइज़ को और शेप को इंक्रीज़ करने का सबसे बेहतर तरीका है। और अगर इस हवाले से देखा जाए जो कि बच्चों की पैदाइश के बाद शेप चेंज हो जाती है या ब्रेस्ट लटक जाते हैं तो ख़वातीन जो हैं अक्सर परेशान होती हैं इस मामले में। तो उनके लिए बेस्ट ये है कि वो अगर तो उनकी थोड़ा लटका हुआ ब्रेस्ट है तो फिर तो वो एक्सरसाइजेज से और फिलर से इम्प्रूव हो सकता है। लेकिन अगर ज़्यादा लटका हुआ होता है तो फिर उसमें ब्रेस्ट लिफ्टिंग की डिफरेंट टेक्निक्स के थ्रू जो है ब्रेस्ट को उठाना पड़ता है और उसके साथ डिफरेंट आप यूज़ कर सकते हैं कि अगर कम करना है साइज़ या उसको इंक्रीज़ करना है तो वो दोनों ही आप कर सकते हैं इसमें। उसमें शेप भी बिल्कुल नॉर्मल हो जाती है और उसका साइज़ भी बढ़ जाता है और बेहतर हो जाता है और पेशेंट भी साइकोलॉजिकली बहुत ही खुश होते हैं इसमें। और तीसरी तरीका ये है कि अगर पेशेंट का है साइज़ बहुत बड़ा और उसमें भी ब्रेस्ट जो है वो डी शेप हो जाते हैं तो उसमें इस तरह से है कि ब्रेस्ट के साइज़ को भी कम किया जा सकता है, साथ उसकी शेप को भी इम्प्रूव किया जा सकता है। लेकिन ये सारे हैं सर्जिकल मेथड्स, इसमें ऑपरेशन चाहिए होता है, लेकिन वो जो ऑपरेशन वो इंतहाई सेफ़ है, उसमें साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा जो भी हैं वो ज़ख़म के हवाले से होते हैं या फिर जो है आपकी कुछ अरसे के लिए जो आपकी महसूस करने की सलाहियत है वो कम हो जाती है। मुझसे डिफरेंट सवाल पूछती हैं ख़वातीन जो कि ब्रेस्ट की शेपिंग और ब्रेस्ट के साइज़ के हवाले से, जो कि बिल्कुल ही इस तरह से हैं कि उनके कुछ गलत कॉन्सेप्ट्स बन जाते हैं टीवी को देखकर, मूवीज़ को देखकर, एक्ट्रेसेस मॉडल वगैरह उनको देखकर। बेसिकली इस तरह से है कि जो नॉर्मल औरत है उसके लिए उस तरह की शेप होना और वो सारी प्रोजेक्शन और वॉल्यूम वो पॉसिबल नहीं हो सकता, क्योंकि जो है ना उसमें ना सिर्फ इनकी शेप होती है मॉडल्स की और इसके अलावा मेकअप भी हैं और ग्राफिक्स और कैमरा वगैरह की वजह से भी उनका फ़िगर इस तरह से लगता है। तो मेरी ये हमेशा हर पेशेंट से यही होती है कि देखें आप हर हर इंसान की बॉडी दूसरे से डिफरेंट है और उसकी रिक्वायरमेंट्स उससे डिफरेंट हैं, लिहाजा हर किसी के रिज़ल्ट्स भी इसी तरह से वेरी करते हैं कि बॉडी टू बॉडी और डिफरेंट प्रोसीजर्स अगर हम डिफरेंट लोगों में करें तो उनके रिज़ल्ट्स और शेप्स जो हैं वो अलग आती हैं। जो कि नॉर्मल मेथड होते हैं उसमें ब्रेस्ट के साइज़ को इंक्रीज़ करने के लिए फ़ैट इंजेक्शंस इस्तेमाल होते हैं या फिर जो है इम्प्लांट्स यूज़ होते हैं उनको बढ़ाने के लिए, कम करने के लिए उनमें सर्जिकल मेथड हैं जिससे कि वो कम भी हो जाते हैं और उनकी शेप भी बेहतर हो जाती है। इसके अलावा कुछ जो लोग इस्तेमाल करते हैं हकीमी दवाइयाँ और कैप्सूल और मालिशें और इसके अलावा कुछ नई सक्शन डिवाइसेस आई हुई हैं, वो उनका कोई फ़ायदा नहीं है, वो तो आपकी स्किन को ख़राब कर सकती हैं। इसके अलावा डिफरेंट जो कैप्सूल्स हकीम बना कर देते हैं वो हार्मोन्स हैं उनमें और उनसे कैंसर के चांसेस भी बढ़ सकते हैं। लिहाजा आपने जब भी किसी ब्रेस्ट के हवाले से बात करनी है, उसकी शेपिंग को इम्प्रूव करने के लिए, उसके साइज़ को बढ़ाने के लिए या कम करने के लिए, तो आप किसी मुस्तनद या सर्टिफाइड डॉक्टर के पास जाएं और वहाँ से आप उनसे मशवरा करें और ट्रीटमेंट लें, ताकि आपका जो है ब्रेस्ट की शेप और उसका जो है अंदर के ग्लैंड ख़राब ना हो और इस तरह से ब्रेस्ट कैंसर के चांसेस भी बढ़ सकते हैं ये कैप्सूल और दवाइयाँ लेने से। और इसके अलावा breast reshaping में जो वो भी ख़वातीन अपना आ, कर सकती हैं जो कि पोस्ट सर्जिकल, जिनको कह लें कि ब्रेस्ट कैंसर के बाद उनकी छाती रिमूव हो जाती है तो वो बहुत ही डिप्रेशन के फ़ेज़ में चली जाती हैं कि हमारी छाती चली गई है तो अब हमारा वो फ़िगर नहीं रहा है, अब हम दोबारा से एक नॉर्मल औरत नहीं लग सकते। तो उनके लिए भी है कि उनका दोबारा से ब्रेस्ट रीशेप हो सकता है, उसका साइज़ भी नॉर्मल की तरह हो सकता है और निप्पल भी बन सकती है। ये सारी ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं और ये आप जब चाहें आप कांटेक्ट करके अपॉइंटमेंट अपनी बुक करके आ सकते हैं, कंसल्टेशन ले सकते हैं और पूछ सकते हैं कि जो डिफरेंट सिनेरियोज़ में डिफरेंट जो ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं उनको जो है ना किस तरह से लिया जा सकता है। तो ये आपको बताने के लिए बेसिकली ये एक किया गया है कि जो डिफरेंट ब्रेस्ट के इश्यूज़ हैं और ख़वातीन के, जो कि वो डिस्कस नहीं कर सकती दूसरे लोगों के साथ, ज़्यादातर लाइक फैमिली में बात नहीं कर सकती, बाहर नहीं बात कर सकती, तो अगर उन तक ये पैगाम पहुँचे तो वो ज़रूर जो है कांटेक्ट करें। आप मेरी appointment बुक कर सकते हैं oladoc के थ्रू। दो क्लिनिक्स पर मैं अवेलेबल होती हूँ, स्किन फज क्लिनिक डिफेंस में और सकीना इंटरनेशनल hospital जौहर टाउन में। आप oladoc की वेबसाइट पर जाएं, वहाँ पर मेरी appointment बुक करें, वहाँ से ही आपको टाइमिंग का अंदाज़ा हो जाएगा। आपको जो टाइम सूट करता है आप उस पर appointment बुक करें और आप इजीली मुझसे मिल सकते हैं। Thank you.